स्वागत है आपका Eklavya snatak पर। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BA Pol Science Hons fourth semester का सब्जेक्ट हम कर रहे हैं Legislative Practices and procedures, और आज उसकी हम Unit 4 को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है बजट। इसके कुछ important questions हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ में ही इसके कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं, उसको हम डिस्कस कर रहे हैं। इसकी जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो आप Eklavya snatak 1 सर्च करके ज्वाइन करके कर सकते हैं और वहां से पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हैं। बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। तो बजट क्या है, पूरे चैप्टर का बेसिक क्वेश्चन है, यहीं से हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो बजट योजना सरकार के, एक मिनट, इससे पहले मैं आपको थोड़ा सा कुछ बताता हूँ। आप पहले तो ये अज्यूम करो कि बजट भूल जाओ, उसकी डेफिनेशन को भूलो। तो सबसे पहले आप ये सोचो, आपको कहीं पे घूमने के लिए जाना है। अब घूमने के लिए जाने के लिए आपके पास पैसा होना चाहिए, मनी होनी चाहिए, ठीक है, रोकड़ा होना चाहिए। तो उससे क्या होगा, आप क्या-क्या खर्च करोगे, क्या-क्या खाओगे, कहाँ पे रहोगे, किस तरह से जाओगे, एरोप्लेन से जाओगे, ट्रेन से जाओगे, ठीक है, वहाँ पे किस तरह से रहोगे, क्या-क्या काम करोगे वहाँ पे। तो ये जो पूरी प्लानिंग होती है, आपके पास लिमिटेड पैसा है और आपको एक प्लान बी में उसको यूज करना पड़ेगा, तो वही होती है बजटिंग, ठीक है। हम अपने स्तर पर करते हैं तो उसको हम प्लानिंग बोल देते हैं, और वहीं पे सरकार जो होती है वो अपने स्तर पर करती है तो उसको बजट बोल देती है। बस इतना ही काम था यहाँ पे बजट का, ठीक है। बजट यानी कि जो फ्यूचर में सरकार खर्च करने जा रही है उसका एक ब्लूप्रिंट होता है, यानी कि सरकार के भविष्य में किए जाने वाले कार्यों का एक ब्लूप्रिंट होता है। यह निश्चित समय में आय व्यय के संतुलन व्यय का एक विवरण होता है, यानी कि सरकार की क्या-क्या इनकम होगी, सरकार की जो कमाई होगी वो कहाँ से होगी, क्या-क्या उसका खर्च होगा, तो उसका एक जो संतुलित विवरण होता है वो बजट कहलाता है। बजट साधनों के आवंटन, यानी कि कुछ हमारे पास रिसोर्सेज होते हैं, संसाधन होते हैं जो अलग-अलग विभागों में बांटे जाते हैं। लगाए जाने वाले प्रस्तावित कर, यानी कि जो उसकी जो कर होते हैं वो सरकार की एक आय का स्रोत होता है, तो कौन-कौन से कर किस चीज पे लगाए जाएंगे या उन्हें वसूलने के उपायों का विवरण होता है, ठीक है। कर लगा दी, अब उन्हें किस तरह से वसूला जाएगा, किस तरह से कलेक्ट किया जाएगा, तो उसके जितने भी सॉल्यूशन होते हैं, उसके उपाय होते हैं, उन सभी को बजट में बताया जाता है। तो जी जे जे के अनुसार बजट संपूर्ण सरकारी प्राप्तियों एवं व्ययों का एक पूर्वानुमान है, यानी कि जो बजट, बजट होता है सरकार को कुछ प्राप्ति यानी कि उसकी जो इनकम होती है और व्यय उसका जो कुछ खर्च होता है उसका एक अनुमान होता है, पूर्वानुमान, यानी कि हम जो होने जा रहा है उससे पहले हम एक अनुमान लगा लेते हैं, वो होता है बजट। और कुछ प्राप्तियों का संग्रह करने, यानी कि जो भी उसकी इनकम आ रही है उसको कलेक्ट करने के लिए, उसको सेव करने एवं कुछ व्ययों को करने का एक आदेश होता है बजट, ठीक है। यानी कि सरकार जब बजट तैयार करती है तो उसमें आदेश देती है कि हम इस इस चीज पे इतना पैसा खर्च करेंगे, ठीक है। I hope आपको इतना क्लियर हुआ हो। अब बजट का एक छोटा सा इतिहास देखते हैं। बजट, बजट का शाब्दिक अर्थ होता है चमड़े से निर्मित थैला, ठीक है, यानी कि चमड़े से बना एक थैला होता है बजट का मतलब। बजट शब्द की उत्पत्ति फ्रांसीसी शब्द बुजट से हुई है, ठीक है। तो बजट जो शब्द है उसका सर्वप्रथम प्रयोग 1733 में इंग्लैंड के जो फाइनेंस मिनिस्टर थे, वित्त मंत्री, उन्होंने अपने वित्तीय प्रस्तावों को प्रस्तुत करते समय इसका प्रयोग किया था। अब बजट के जो अलग अलग प्रकार होते हैं, एक बार हम उसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले होता है प्रदर्शन बजट, दूसरा होता है शून्य आधार बजट, तीसरा होता है कार्यक्रम बजट और चौथा होता है लक्ष्य आधारित बजट और लास्ट में जो होता है फिफ्थ टाइप ऑफ बजट वो होता है आउटकम बजट। अब हम पांचों को हम थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे। पहले बात करते हैं प्रदर्शन बजट की। तो प्रदर्शन बजट जो होता है, इस बजट का जन्म 1950 के दशक में अमेरिका में हुआ था, ठीक है। और एक चीज यहाँ पे जितने भी बजट बने हैं, ठीक है, जितने भी टाइप ऑफ बजट बने हैं वो सारे के सारे अमेरिका में इन्वेंट हुए हैं, वहीं पे इन चीजों को बनाया गया था। तो नीतियों की लागत दक्षता को अधिक महत्व देने के लिए इसका निर्माण हुआ था। बजट में सरकार के आय और व्यय के साथ साथ नीतियों के उद्देश्य को भी प्रस्तुत किया जाना चाहिए, ये क्या गया था प्रदर्शन बजट में। भारत में 1968 में इस बजट को चार मंत्रालयों द्वारा अपनाया गया था। अब नाम से इसको देखो, प्रदर्शन बजट। प्रदर्शन हम किस चीज का करते हैं? जो भी हम काम करने जा रहे हैं, जो भी हमारी नीतियां होती हैं, जो भी हमारी गतिविधियां होती हैं, हमारे उद्देश्य होते हैं, उन चीजों को भी प्रदर्शित किया जाना चाहिए, ठीक है। तो वो होता है प्रदर्शन बजट। अब शून्य आधार बजट, इस बजट क्रिया का भी जो जन्म था 1960 में अमेरिका में हुआ था, ठीक है। तो भारत में बजट बनाने की एक विधि थी, भारत में इस विधि पर भी बजट बनाया जाता था। इस विधि में क्या होता था, जो पिछली नीतियां होती थी उनकी समीक्षा की जाती थी, यानी कि उसको एवेल्युएट किया जाता था और लागत प्रभाव की दृष्टि से उनका विश्लेषण किया जाता, उसको एनालाइज किया जाता था कि उसकी जो हम लागत लगा रहे हैं उससे प्रभाव कितना निकल के आ रहा है, इन चीजों को स्टडी किया जाता था। और उसके बाद किसी नीति को सिर्फ तभी जारी रखा जाता था जब वह लागत और प्रभावशीलता को सही ठहराता हो। यानी कि जैसे सपोज करो कि सरकार ने एक करोड़ रुपए एक स्कीम चलाई गरीबों को वेलफेयर के लिए, ठीक है, जिसमें उन्होंने हम ये कह सकते हैं जो फूड का कुछ था, जैसे कि कुछ खाद्य पदार्थ की सामग्री थी उनको प्रोवाइड की जाती थी, ठीक है, यानी कि उसको उनको जो खाद्य सामग्री थी वो दे दी गई। लेकिन अगर रिजल्ट उसका अच्छा ना निकला हो तो जो अगला बजट आएगा उसमें इस पॉलिसी को रद्द कर दिया जाएगा, ठीक है। तो वो होता है शून्य आधार। तो शून्य आधार का मतलब ही क्या होता है, जो भी हम काम कर रहे हैं उसका आधार क्या होगा, आधार को हम शून्य मान के काम करने की कोशिश करते हैं, बजट बनाते हैं उसमें, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, जो पिछली नीतियां थी उसको भी हम नहीं लेते और आने वाले टाइम पे भी हम कुछ नीतियों को नहीं लेते। लेकिन हम क्या करते हैं, हम पहले एनालाइज करते हैं कि जो पहले नीतियाँ चल रही हैं उनसे हमें आउटपुट कितना मिल रहा है, उसका रिजल्ट क्या मिल रहा है। तो अगर उसका रिजल्ट अच्छा मिल रहा है, हम उस पर खर्च करेंगे, हम थोड़ा सा और खर्च करेंगे और अच्छा रिजल्ट मिलेगा तो हम उसको शामिल करेंगे अपने इस बजट के अंदर में, ठीक है। फिर वही सेम प्रोसेस चलेगा, अगले साल भी इसी तरह से उसको एनालाइज किया जाएगा। बीपी सिंह की सरकार ने इस पद्धति का उपयोग केंद्रीय बजट बनाने के लिए किया था, भारत में इसका उपयोग, ठीक है। फिर कार्यक्रम बजट, तो इस बजट की शुरुआत भी अमेरिकी राष्ट्रपति जॉनसन द्वारा 1965 में की गई थी। इसमें बजट के प्रत्येक कार्यक्रम और गतिविधि का वर्णन किया जाता था, यानी कि सरकार जो भी योजना लेके आना चाहती है, कोई भी गतिविधि लेके आना चाहती है, कोई कर लगाना चाहती है, तो उस सभी चीजों को इस बजट के अंदर में बताया जाता था। हर गतिविधि और कार्यक्रम की एक विस्तृत लागत को उल्लेखित किया जाता था, यानी कि उसमें जितनी भी लागत आएगी, कितना खर्च होगा, उसका एक विस्तृत ब्यौरा इसमें दिया जाता था। कोई भी व्यक्ति आसानी से इस बजट को समझ सकता था, ठीक है। लक्ष्य आधारित बजट, इस बजट प्रक्रिया का उपयोग अमेरिका की बजट निर्माण प्रक्रिया में किया गया था। जितने भी बजट बने हैं सारे के सारे अमेरिका में बने हैं। इस बजट में केंद्रीकरण को अधिक महत्व दिया जाता था, यानी कि उसमें एक सेंट्रल पावर होती थी, उसको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस दे दी जाती थी। अब इसको समझो, लक्ष्य को आधार बनाकर एक बजट तैयार किया जाता था जिसको लक्ष्य आधारित बजट बोला जाता था। अब इसमें क्या था, एक सेंट्रल पावर होती थी, तो उसके नीचे जितने भी डिपार्टमेंट होते हैं, जो सेंट्रल पावर थी वो एक <clears throat> एजम्पशन करती है, एक अनुमान लगा लेती है कि यहाँ पे इतना खर्च होगा, यहाँ पे इतना खर्च होगा, यहाँ पे इतना खर्च होगा। इसी के आधार पर एक बजट तैयार कर देती थी कि, कि हम इतना पैसा पूरे साल में सरकार के द्वारा खर्च किया जाएगा। तो विभागों विभागों के लक्ष्य के अनुरूप केंद्रीय प्राधिकरण एक सीमा निर्धारित करता था कि हम इतना खर्च यहाँ पे करेंगे, ठीक है। यह लक्ष्य आधारित बजट। फिर आउटकम बजट, अब यहाँ पे देखो आउटकम यानी कि कोई भी जो नीति हमने चलाई थी उससे हमें आउटपुट कितना मिल रहा है, उसका हमें आ, क्या कहते हैं, उसका आउटकम कितना आ रहा है, ठीक है। तो वही होता है आउटकम बजट। इस बजट प्रक्रिया की शुरुआत भी अमेरिका में हुई थी और सरकार की हर नीति या कार्यक्रम के जो परिणाम होते हैं उन, उनका विश्लेषण इसके अंदर किया जाता है। यह सरकार का प्रगति कार्ड होता है, यानी कि उसका जो रिपोर्ट कार्ड होता है वो आउटकम बजट बजट होता है। सरकार ने किस तरह की नीतियां बनाई, उससे किन किन जो लक्ष्य थे उनको प्राप्त उनको प्राप्त किया गया, उसका आउटपुट कितना मिला है हमें, ठीक है, उससे क्या क्या फायदा हुआ है, वो होता है आउटकम बजट। इसमें व्यय के आधार पर लक्ष्य प्राप्ति का निष्कर्ष निकाला जाता है, यानी कि सरकार ने कितना व्यय इस पे किया, कितना खर्च किया इस पे, इस पे एक्सपेंडिचर कितना किया था, तो इसके आधार पर लक्ष्य प्राप्ति, उन उस खर्च के आधार पर लक्ष्य कौन कौन से लक्ष्य को प्राप्त किया गया उसका निष्कर्ष निकाला जाता है आउटकम बजट के अंदर में। फिर बात करते हैं सरकारी खातों का वर्गीकरण। कुछ सरकारी खाते होते हैं उनका क्या, किस तरह से उनका हम उनका वर्गीकरण कर सकते हैं। पहली होती है संचित निधि। सरकार को मिलने वाले सभी करों से प्राप्त धन संचित निधि कहलाता है, ठीक है। यानी कि जो सरकार होती है, गवर्नमेंट होती है, उसको जितने भी कर मिलते हैं, करों से प्राप्त जो धन होता है वो संचित निधि में जाता है। फिर आकस्मिक निधि, आर्टिकल 276 के अनुसार सरकार एक निधि को स्थापित कर सकती है, यानी कि एक ऐसा फंड बना सकती है जो कि आकस्मिक जरूरतों को पूरा करने में सहायक हो। यानी कि जैसे देश में कोई आपदा आ जाती है, कोई विशिष्ट स्थिति उत्पन्न हो जाती है, ठीक है? तो उस टाइम पे हमारी जो जरूरतें होती हैं उनको पूरा करने के लिए इस निधि का निर्माण किया जाता है, आकस्मिक निधि का आर्टिकल दो सौ छिहत्तर के अंतर्गत। सार्वजनिक खाता, खातों में जो जमा धन होता है सरकारी खातों में, वो सरकार का नहीं होता है, यानी कि वो पब्लिक का होता है, लेकिन फिर भी जो सरकार होती है उस धन का उपयोग अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए कर सकती है, ये उसको अधिकार प्राप्त होता है। यानी कि जो भी सरकारी बैंक में हम अपना पैसा जमा कर रहे हैं वो हमारा पैसा है, सरकार का नहीं, लेकिन सरकार उस धन का उपयोग अपने काम के लिए कर सकती है, अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए कर सकती है, और जब हमें जरूरत होती है तो सर वो फंड जो हमारा पैसा है वो हमें वापस मिल जाता है। फिर बात करते हैं बजट में कौन-कौन सी जानकारी होती है। तो आगामी वर्ष यानी कि जो हमारा आने वाला साल है, साल है, जो फ्यूचर है, उसके लिए प्रस्तावित नई नई योजनाएँ, कार्यक्रम, परियोजनाएँ तथा गतिविधियाँ इसमें शामिल होती हैं, उल्लेखित होती हैं। संसाधन स्थिति, आय की प्राप्ति, गत वर्ष की प्राप्ति एवं व्यय, यानी कि अभी देश में करंट सिचुएशन क्या है, हमारे पास कितने रिसोर्सेज होते हैं, आय की प्राप्ति यानी कि हमारी इनकम होती होगी वो हमें कहाँ कहाँ से प्राप्त हो सकती है, जो हमारा पीछे जो पिछला वर्ष है उसकी प्राप्ति, उसमें हमें कौन कौन सी इनकम प्राप्त हुई, कितनी प्राप्त हुई और उसका क्या क्या खर्च, कहाँ पे हमने कितना खर्च किया है, ये सब बजट में होता है। आर्थिक सांख्यिकी एवं लेखा परि, जो लेखा संबंधी आंकड़े होते हैं, यानी कि पैसों से रिलेटेड जो भी हमारे पास आंकड़े होते हैं, इंफॉर्मेशन होती है, डाटा होता है, वो सारा का सारा बजट में मेंशन होता है। बजट के कौन कौन से उद्देश्य होते हैं? तो वित्तीय संसाधन होते हैं उनको जुटाना विभिन्न संसाधनों के, विभिन्न विभागों के लिए, मंत्रालयों के लिए, जिससे कि वो अपना काम अच्छे से कर सकें, इसीलिए वित्त मंत्रालय का निर्माण किया गया है, ठीक है। विभागीय विभागों की गतिविधियों में समन्वय स्थापित करना, यानी कि जिनके जो काम होते हैं उनके ऊपर कोई ये ना बोल सके कि मेरे पास पैसे की कमी थी, उसने ये नहीं दिए, इसने ये नहीं दिए। तो इस तरह से बजट का जो मुख्य काम होता है, दोनों के बीच में जो पैसों से रिलेटेड जितना भी लेन देन का काम होता है वो उनको दे दिया जाए और उनको एक अधिकार दे दिया जाए कि आप इस फील्ड में ये ये योजनाएँ लागू करो, आप अपना काम आसानी से करो, ठीक है। यानी कि आप अपना काम कोऑर्डिनेट होके करो, समन्वय अपने आप में स्थापित करो। निर्धारित निर्धारित लक्ष्यों को कम लागत कम समय में प्राप्त करने का प्रयास करना, ये होता है बजट का काम, ठीक है। यानी कि हमने एक एग्जाम्पन कर लिया कि हम इसको कम लागत में और कम समय में उस लक्ष्य को प्राप्त करने की कोशिश करेंगे। और बजट की एक खास बात ये होती है कि हमेशा उसमें सकारात्मक चीज़ों को ही देखा जाता है, कभी भी उसमें नकारात्मक चीज़ों को नहीं डाला जाता है। कार्यकुशलता का मापन करना, यानी कि हम कितनी अच्छी तरह से काम कर सकते हैं उस चीज़ को मेजरमेंट करना, और नियंत्रण प्रक्रिया को सुदृढ़ सुदृढ़ करना, यानी कि जो भी हम काम कर रहे हैं उसको हम अपने कंट्रोल में कर सकें, उसी के अनुसार काम करें, ये होता है बजट का मुख्य उद्देश्य। बात करते हैं बजट की विशेषताएं कौन कौन सी होती हैं। ये निश्चित समय समय अवधि के लिए होता है, यानी कि पूरे एक साल के लिए होता है, जो कि जो हमारा फाइनेंशियल ईयर होता है वो एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक चलता है, ठीक है। यानी कि जो बजट होता है वो हमारा एक अप्रैल से लागू होता है और इकतीस मार्च को खत्म हो जाता है। नियोजन एवं नियंत्रण को प्रभावी बनाना, यानी कि जो हम प्लानिंग करते हैं उसको प्रभावी बनाना, उद्देश्य एवं लक्ष्यों को प्राप्त करने की कोशिश करना, भावी कार्य योजना का निर्माण करना और प्रशासन के समस्त विभागों की गतिविधियों में समन्वय स्थापित करना, सकारात्मक पहलुओं को स्वीकार करना, ठीक है। यानी कि अभी मैंने आपको बताया था जो बजट होता है वो हमेशा जो पॉजिटिव एस्पेक्ट्स होते हैं उनको स्वीकार करता है। अब उद्देश्य और लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। बजट बनाया ही इसलिए जाता है कि हम एक लक्ष्य को प्राप्त कर सकें। प्लानिंग हम इसीलिए करते हैं ना कि हम उस लक्ष्य को, उस उद्देश्य को प्राप्त कर सकें। भविष्य में किए जाने वाले कार्य, उसकी योजना को बनाना लक्ष्य की एक विशेषता होती है, ठीक है। उसके जितने भी विभाग होते हैं, जितने मंत्रालय होते हैं, उनकी जो गतिविधियां होती हैं उनके बीच में कोऑर्डिनेट करने का काम बजट करता है। अब बजट के महत्वपूर्ण सिद्धांत कौन-कौन से होते हैं? तो सबसे पहले प्रचार होता है, यानी कि पब्लिसिटी। सरकार का ये काम होता है कि बजट को जितना ज़्यादा उसका प्रचार प्रसार किया जा सके उतना करे, जिससे कि जितनी पब्लिक होती है वो उसको अच्छे से समझ सके, उसको एनालाइज कर सके, उसको अपने हित, उसमें क्या क्या उसको फायदा मिलेगा, क्या क्या उसको नुकसान होगा, वो सारी की सारी चीज़ें वो वहाँ पे समझ सके, ठीक है। फिर क्लियरिटी होनी चाहिए, यानी कि उसमें बिल्कुल प्रॉपर मेंशन होना चाहिए कि हम इतना पैसा यहाँ पे खर्च करेंगे, इस तबके को फायदा होगा, इस तबके को हम मुख्य धारा में लाने का काम करेंगे, तो वहाँ पे क्लियरिटी होनी चाहिए किसी भी काम को करने के लिए। एक्यूरेसी होनी चाहिए, परिशुद्धता, यानी कि एक तरह से जितना भी हम बजट तैयार करते हैं, जो भी हम उसमें प्लानिंग करते हैं, तो हम उसको प्राप्त कर सकें। एक्यूरेट बनाना चाहिए बजट कि हम इतना ही पैसा इसमें खर्च करेंगे और इतना ही पैसा यहाँ पे लगेगा। व्यापकता होनी चाहिए, यानी कि कोई भी ऐसा वर्ग ना छूटे, कोई भी ऐसा विभाग ना छूटे जिसमें उसको मेंशन ना किया जाए, ठीक है। कोई भी समाज का तबका हो उसको इसमें शामिल किया जाना चाहिए, बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव होना चाहिए बजट। यानी कि सत्यनिष्ठा, सत्यशीलता होनी चाहिए, यानी कि इंटेग्रिटी, ठीक है। यानी कि सरकार जो होगी सत्यनिष्ठ होगी, जितने भी जो पैसा आ रहा है कर, कर के माध्यम से जो भी जनता सरकार को दे रही है, तो उसका एक ईमानदारी के साथ, सत्यनिष्ठा के साथ में उसका उपयोग किया जाए। समयबद्धता होनी चाहिए, यानी कि जो भी हम लक्ष्य निर्धारित कर, जो सरकार लक्ष्य निर्धारित करती है तो इसके एक निश्चित समय के साथ में उसको प्राप्त कर लिया जाए, ठीक है। तो ये कुछ उसके सिद्धांत होते हैं बजट बनाने के। अब भारत में बजटीय प्रक्रिया को स्पष्ट कीजिए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपके जो प्रीवियस ईयर के एग्जाम है उसमें भी आ रखा है ये। तो इसमें तीन स्टेप होते हैं, बजट पहले तैयार करना, फिर होता है बजट प्रक्रिया, यानी कि जो मेन प्रोसेस होता है वो संसद में होता है और इसमें संसद की भूमिका होती है, और फिर उसके बाद में बजट का निष्पादन। अब हम तीनों स्टेप को काफी अच्छे से एक बार डिस्कस करेंगे। तो जो बजट तैयार करना है वो सबसे पहला स्टेप होता है, यानी कि प्रत्येक वित्तीय वर्ष के लिए बजट तैयार करने की जो प्रक्रिया होती है वो सितंबर से स्टार्ट हो जाती है।
बजट तैयार करने में जो चार मुख्य मंत्रालय होते हैं वो भाग लेते हैं। सबसे पहले वित्त मंत्रालय, पूरा जो बजट तैयार करने का काम होता है वो वित्त मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। बजट को उसके ऊपर जो डिबेट करनी होती है, जितने भी मंत्रालय होते हैं उनकी मांग को पूरा करना वित्त मंत्रालय का काम होता है, ठीक है। उसको इम्प्लीमेंट करने का काम वित्त मंत्रालय द्वारा किया जाता है। फिर नीति आयोग, यानी कि जो हमारा नीति आयोग है वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। प्रशा जो सामान्य प्रशासन मंत्रालय होते हैं वो इसमें शामिल होते हैं और नियंत्रक महालेखा परीक्षक, ये सारे के सारे बजट तैयार करते हैं। वित्त मंत्रालय एक परिपत्र जारी करता है सितंबर में, जिसमें मंत्रालय से संबंधित व्ययों की यानी कि उसके अनुमान की मांग की जाती है। यानी कि सितंबर में जो वित्त मंत्रालय होता है वो एक परिपत्र, एक लेटर जारी करता है, जिसमें अलग अलग जो मंत्रालय होते हैं उनसे संबंधित उनके जो खर्च होते हैं, खर्च की जितनी, खर्च के अनुमान की आपका क्या क्या खर्च हो सकता है, कहाँ कहाँ पे आप खर्च करोगे, कितना खर्च करोगे, उसकी मांग की जाती है, ठीक है। तो ये होता है बजट तैयार करने का पूरा प्रोसेस। अब जब बजट पूरा तैयार हो जाता है तो वो मेन प्रोसेस में होता है जिसको हम बजट प्रक्रिया बोलते हैं, और ये संसद में होता है, ठीक है। तो संसद में बजट को प्रस्तुत किया जाता है वित्त मंत्री के द्वारा। बजट प्रस्तुत होने के बाद उस पर सामान्य चर्चा की जाती है, ठीक है, यानी कि पक्ष विपक्ष के सभी के लोग इसमें शामिल होकर भाग लेते हैं, ठीक है। वित्त मंत्री जो होती हैं वो होता है, वो बजट के बारे में पूरे संसद को जानकारी देता है, बजट को प्रस्तुत करता है। फिर जब सामान्य चर्चा खत्म हो जाती है, कुछ समय के लिए जो संसद होती है उसको एक महीने के लिए स्थगित किया जाता है और विभागीय जांच उसकी की जाती है। विभागीय जांच कौन करेगा? जो संबंधित समितियां होती हैं वो उनकी विभाग विभागीय जांच करती है। जो उनका लोकसभा अध्यक्ष होता है वो को निर्देश देता है संसदीय समिति को कि इसकी जांच कीजिए कि इस मंत्रालय ने जो भी मांग की गई है, जो भी मांग की गई की है वो सही है या गलत है, ठीक है। तो इस चीज़ की जो जांच होती है वो विभागीय जांच कहलाती है, जो कि संसदीय समिति करती है। उसके बाद में जब विभागीय जांच पूरी हो जाती है तो अनुदान की मांगों पर मतदान किया जाता है, यानी कि जो भी अलग अलग जो मंत्रालय होते हैं उनको बजट का आवंटन किया जाता है, उनको रिसोर्सेज, उनको पैसा फंड दिया जाता है इसके अंतर्गत में। फिर उसके ला उसके बाद में जो जो थर्ड प्रोसेस होता है बजट का निष्पादन, उसको इम्प्लीमेंट कर दिया जाता है एक अप्रैल के से। एक छोटा सा पॉइंट था भारतीय रेलवे बजट, ये अलग से पॉइंट एक छोटा सा टॉपिक था उसमें। तो भारतीय रेलवे का वार्षिक वित्तीय विवरण को हम भारतीय रेलवे बजट कहते हैं, ठीक है। तो यानी कि जो भारत जो भारतीय रेलवे होती है उसका वार्षिक वार्षिक वित्तीय विवरण होता है उसको भारतीय रेलवे का बजट कहा जाता है। 2016 तक रेल मंत्रालय की ओर से रेल मंत्री संसद में बजट पेश करता था, यानी कि 2016 तक जो 2016 का बजट था वो रेल मंत्री ने पेश किया था रेलवे का। पहले क्या था कि जो पूरे देश का बजट होता था वो अलग होता था और रेलवे का बजट अलग होता था, क्योंकि भारत के कुल वित्तीय व्यय के तुलना में जो रेलवे बजट था उसकी धनराशि काफी ज्यादा होती थी, यानी कि रेलवे का बजट काफी ज्यादा हुआ करता था। यानी कि पूरे भारत की तुलना में जो वित्तीय व्यय था ना, वो उसके कंपैरिजन में था, उससे ज़्यादा ही था रेलवे का बजट। इसलिए रेलवे को अलग से बेच उसका बजट जो था वो अलग से पेश करना पड़ता था। तो 1924 से 2016 तक रेलवे का जो बजट था वो अलग से पेश किया जाता था, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बावन साल पुरानी इस परंपरा को समाप्त कर दिया था। ठीक है, तो ये छोटा सा पॉइंट था रेलवे का बजट। और इस वीडियो में बस इतना ही है। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। और इसकी जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो आप वहाँ से Eklavya snatak वन सर्च करके ज्वाइन कर सकते हो। Thank you.